हेलो एवरिबन आयम सन्नी यूर फिजिक्स टीचर वेलकम बैक तू मैं यूटूब चैनल सेंट्र ओफ मास के आज के इस लेक्चर में हमें कैविटी प्रोब्लम्स को सोल करेंगे मतलब है कैविटी प्रोब्लम्स में सेंट्र ओफ मास कैसे फाइंड आउट किया जाए तो है कैविटी प्रोब्लम्स तो देखो फर्स्ट नुमेरिकल में क्या गिवन है मालो मेरे पास यह एक डिस्क है ठीक है यूनिफॉर्म डिस्क सही है और इसकी रेडियस क्या है फोर आर्गिवन है ठीक है अब मैंने क्या किया इस डिस्क में से एक छोटी सी डिस्क निकाल ली जिसकी रेडियस कितनी है आर इस डिस्क में से एक छोटी सी डिस्क बाहर निकाल ली ठीक है तो मतलब यह यहाँ पे क्या बन गी कैविटी बन गी मतलब यहां से मैंने डिस्क बार निकाल ली ना तो यह cavity बन गी यहां पर कुछ नहीं है अब इस प्रेजेंट नुमेरिकल में जब यहां पर cavity बन गी तो mass cable यहां पर distributed है ठीक है और अब इसका center of mass find out करना है कहां पर आएगा मालो यह x-axis है और यह y-axis है ठीक है cavity problem है तो आप दिखाई दे रही है यहां पर है cavity है केवल mass का uniform distribution ही आप पर है ठीक है तो अब देखो मैं इसको किसके equivalent मान सकता हूं इस cavity problem को किसके equivalent मान सकता हूं ऐसा माननो मेरे पास एक disc है सबसे पहले कम्प्लीट डिस्क है ठीक है कितनी रेडियस की एक फोर आर रेडियस की ठीक है इसमें से मैंने कुछ भी नहीं निकाला है complete disc है ठीक है कम्प्लीट डिस्क अब देखो यह जो मैंने यहां पर यह पॉर्शन निकाला था ना छोटी ही डिस्क है की रेडियस आर थी, वह कितना आएगा, शर्फेस मास डेन्सिटी सिग्मा, इंटु में, पाई आर स्क्वेर। इतना इतो आएगा, बिलकुल सही है, तो अब देखो, यह जो कैविटी है, यहाँ पे कैविटी बन गी, मतलब मास के ओल यहाँ पे डिस्ट्रूबुटिड है, यहां पर तो cavity है यहां पर कुछ नहीं है तो इसका center of mass find out करना था अब मैं इसको किसके equivalent मान सकता हूं एक पूरी disk लेलो ठीक है तो यहां पर यह जो है ना यहां पर भी distributed है mass यह जो disk आएगी ना इस complete disk में एक जो छोटी सी डिस्क आएगी जिसकी radius क्या होगी आर है ठीक है अभी यहां पर मास distributed है मतलब यह complete disk है ठीक है तो इसका mass कितना आएगा sigma into pi r square इस छोटी सी डिस्क का जिसकी radius r है sigma into pi r square आएगा ना अब देखो मैं एक disk लाओं बाहर से बाहर से मैं एक disk लाता हूं आर radius की ठीक है और जिसका mass क्या हो negative कितना minus sigma pi r square mass हो मतलब negative mass की एक disk लाता हूं r radius की यह disk मैं यहां पर रख दूँ अगर तो यह sigma pi r square mass है और minus sigma pi r square mass यह तो 0 mass हो जाएगा तो मतलब यहां पर cavity बढ़ जाएगी अगर मैं बाहर से minus sigma pi r square mass की और r radius की disk रख दूँगा तो sigma pi r square mass और minus sigma pi r square mass 0 हो जाएगा तो यहां पर cavity बन जाएगी ठीक है तो मतलब मैं बाहर से minus sigma pi r square mass की और r radius की disk कर रख दूँगा यहां पर तो एक तरह से यहां पर यह cavity ही बन जाएगी जो कि हमें दिखाई नहीं दे दी क्योंकि मैंने क्या माना है शुरुआत में complete disk जिसकी radius 4r ठीक है complete disk और फिर मैंने इस complete disk की एक छोटी सी disk माल ली r radius की तो उस complete disk की एक छोटी सी disk होगी उसका मास तो sigma pi r square आएगा अब बाहर से r radius की ही डिस्क लाया negative मास की minus sigma pi r square मास की और इस disk के उपर रख दी तो यहां पे तो मास कुछ रहेगा ही नहीं ना तो यह cavity बन जाएगी जो कि हमें दिखाई नहीं दे दी तो इसका मतलब है यह किसके equivalent है complete disk है मतलब कहीं पर कोई cavity नहीं होने चाहिए complete disk है यहाँ पर मैं minus sigma pi r square मास की और r radius की डिस्क बाहर से रख दूँ तो एक तरह से यहाँ पर cavity बन जाएगी तो यह complete इसके equivalent हो जाएगा complete disk और r radius की प्लस यहाँ पर r radius की minus sigma pi r square negative mass की यहाँ पर एक डिस्क रख दूँ तो एक तरह से यहाँ पर cavity बन जाएगी तो यह पूरा किसके equivalent है complete disk plus minus sigma pi r square negative mass है ना इतने mass की disk of radius r तो अब देखो यहाँ पर cavity बढ़ी थी ना कि यहाँ पर यहाँ पर distributed था uniformly और surface mass density sigma थी तो यह देखो इसका center of mass find out करना था मतलब जब यहाँ पर cavity बढ़ी यहाँ पर कुछ भी नहीं है तो यह पूरी problem देखो कि इसके equivalent है एक complete disk for r radius की surface mass density sigma ही मतलब अभी तक कोई cavity नहीं है ठीक है और फिर मैं क्या करता हूँ बार से r radius की और minus sigma pi r square mass मतलब negative mass की इसके ओपर एक disk रख देता हूँ r radius की तो यहाँ पर तो कोई mass बचेगा ही ना क्योंकि already complete disk में यहाँ पर कितना mass था sigma pi r square और बार से मैं r radius की ही एक दूसरी disk के लाया minus sigma pi r square negative mass की इसके उपर रख दी तो minus sigma pi r square और sigma pi r square total mass कितना बचा है यहाँ पर 0 तो यहाँ पर cavity बनेगी जो कि यह मैं दिखाए नहीं देरी बस है तो यह इसके equivalent है तो यहाँ पर negative mass concept का यूज होगा ठीक है तो यह जो मेरी problem है किसके equivalent बनेगी complete disk प्लस एक डिस्क जिसका mass negative है minus sigma pi r square और उसकी radius आ रहा है यह पूरी problem है इसके equivalent बनेगी ठीक है तो अब देखो जब में complete disk की बात करूँगा क्योंकि यह किसके equivalent है complete disk प्लस यहाँ पर आर रेडियस की और minus sigma pi r square negative mass की disk रख दी तो यहाँ पर एक तरह से cavity बने जाएगी जो कि हमें दिखाए निदेरी ठीक है तो यहाँ पर तो कोई सब्सक्राइब तो यहाँ पर तो कोई मास बचेंगा ही ना तो यहाँ पर एक तरह से cavity बर जाएगी तो यह इसके equivalent है complete तो यहाँ पर negative mass concept को समझेने कोशिश करो तो इसका center of mass मतलब है with cavity जो मेरी problem है इसका center of mass find out करने का मतलब क्या हो गया अगर मैं जो यह इसके equivalent यह नया system बने आना 4R radius की complete disk पलस यहाँ पर R radius की एक disk जिसका mass negative minus sigma pi r square अगर मैं इस system का center of mass निकाल पाया तो वह एक तरह से cavity वाली problem का center of mass हो जाएगा ठीक है तो यहाँ पर देखो यह complete disk complete disk का center of mass कहां पर होता है at the center तो यह कितना हो जाएगा sigma into m1 यह कितना जाएगा सिग्मा surface mass density m1 देखो सिग्मा surface mass density into मैं यह जो मेरी complete disk है उसका area जो कि कितना होगा पाई इंट्व मैं 4R का square मतलब 16R square m1 इतना आ गया और जो मैं बाहर से एक r radius की और minus sigma pi r square negative mass की एक disk लिया और इसके उपर रख दी complete disk के इस portion पे तो यहां पे cavity बढ़िए एक तरह से तो m2 mass मतलब negative mass of r radius disk वो कितना minus sigma pi r square ठीक है तो m1 यहां पे होगा complete disk के center में और जो यह मैं बाहर से r radius की मतलब negative mass मतलब है minus sigma pi r square mass की एक disk लिया और यहां पे रख दी तो एक तरह से यहां पे finally cavity बनेगी तो यह पूरा system इसके equivalent हो गया यहां पे cavity थी ना तो यह जो disk है disk radius r है और इसका mass क्या है negative minus sigma pi r square जो कि मैं बाहर से लाया और यहां पे रख दी वो disk तो यह भी है इसका mass negative हो इसका center of mass भी at the center of mass of this disk आएगा तो यहां पे m2 mass करेगा ना तो इसका center of mass यहां पे आएगा यह जो बाहर से जो मैं disk लाया था r radius की और minus sigma pi r square mass मतलब m2 mass की जो कि मैंने disk यहां पे रखी उसका center of mass इस disk के center पे तो आएगा ठीक है और यह क्या है मेरी x-axis और यह y-axis ठीक है तो complete disk mass m1 ठीक है यह origin है मतलब और यह 2r हो जाएगी और यह r तो 3r distance दूर मतलब जो यह point होगा ना a negative mass disk का जो center होगा a point है वहां पे कितना mass है m2 और m2 कितना माइन है sigma pi r square अब एक तरह से यह दो particle system बन गया ठीक है यह x-axis और यह y-axis complete disk की बात करूँ मतलब 4r radius की complete disk उसका mass m1 आएगा जो की center of the disk पे आएगा मतलब center of mass complete disk का center of the disk पे आएगा ना m1 मतलब original ठीक है प्लस यह जो negative mass disk थी मतलब m2 minus sigma pi r square और जिसकी radius क्या है r उसका center of mass इस छोटी सी disk के center पे आएगा मतलब यह point पे ठीक है और यह 2r और यह r तो यह 3r होगी तो complete disk of radius और r plus minus sigma pi r square negative mass disk of radius r यह पूरी किसके equivalent हो जाएगी इस present cavity problem के equivalent तो अब ऐसा मानो दो point mass system बन जाएगा इसके coordinates के आएगे 0,0 इस a point के coordinates के आएगे 3r,0 ठीक है तो जो यह present मेरी जो cavity problem है जिसमें यहाँ पे cavity है यहाँ पे uniformly mass distributed है यह किसके equivalent है इसके equivalent बन गी तभी तो मैंने equivalent का sign लगा रखा है तो इस present cavity problem का center of mass का x coordinate x cm वो क्या हैगा m1 मतलब sigma इंटू में pi 16r square इंटू में x1 जो की 0 है plus m2 minus sigma pi r square इंटू में x2 जो की 3r है ठीक है plus m2 x2 m2 negative है न माइनस sigma pi r square m1 x1 plus m2 x2 divided by m1 plus m2 तो यह कितना आ जाएगा m1 plus m2 तोड़ा में से गया 15 sigma pi r square के बराबर ठीक है तो अब देखो यह तो 0 हो गया 0 into में यह और देखो sigma pi r square से sigma pi r square कैंसल यहाँ पे negative और यह sigma pi r square से sigma pi r square कैंसल और यह minus 3r यहाँ पे लिख लेता हूँ तो अच्छा लगेगा minus 3r divided by 15 तो यह आगया minus r divided by 5 मतलब यह जो present जो cavity problem थी ना उसके center of mass का x coordinate x cm minus r by 5 y cm देखो कितना आएगा again using formula m1 y1 m1 कितना यह into my y1 0 plus m2 यह negative into my y2 0 divided by m1 plus m2 यह तो 0 ही आएगा ठीक है तो मुझे यह जो present cavity problem थी ना इसके center of mass के coordinates पता चलगे minus r by 5,0 मतलब x axis पे आएगा center of mass और उसके coordinates क्या होंगे minus r by 5,0 ठीक है तो कुछ यहाँ पे आएगा center of mass ठीक है यह है center of mass of this present cavity problem इस center of mass के coordinates क्या हो जाएगे minus r by 5,0 तो यह दूरी कितनी आएगी r by 5 तो center of mass थोड़ा सा इस तरफ shift हो जाएगा कैसे किस context में बोल रहा हूँ मैं ऐसा कोई cavity नहीं होती complete disk होती ठीक है uniform complete disk होती कोई cavity नहीं होती मतलब है अगर यहाँ पे भी mass distributed होता कोई cavity नहीं होती यह तो center of mass कहाँ पे आता है at the center of the disk लेकिन अब मैंने r radius की यहाँ पे cavity बना दी मतलब है वो जो था ना r radius की यहाँ पे छोटी से disk थी वो बाहर निकाल दी तो यहाँ पे cavity बन गी न r radius की तो अब यह जो बचा हुआ है portion यह इसका center of mass यहाँ पे आएगा इस तरफ r by 5 से shift हो जाएगा ठीक है तो अब देखो कुछ अच्छे case discuss करते हैं cavity problems के ही कुछ और अच्छे case discuss करते हैं cavity problems के उपर देश्ट ठीक है देखो माल लो मेरे पास एक यह uniform disc है कहीं पे कोई cavity नहीं है तो इसका center of mass at the center of the disc आएगा बिल्कुल सही है यह uniform disc है कहीं पे कोई cavity नहीं है अरजन है mass distributed है ठीक है अब देखो मैंने माल लो यह cavity बना दी mass cable यहाँ पे distributed है ठीक है यह क्या है cavity यहाँ पे खाली है cavity का मतलब खाली जग है और यह radius है और यह radius है और यह radius है 4R जब कोई cavity नहीं थी complete uniform disc थी तो center of mass बिल्कुल center में आता है डिस्क के अब मैंने आर रेडियस की यहाँ पे cavity बना दी मतलब एक portion बाहर निकाल दिया आर रेडियस की जो डिस्क थी ना वो बाहर निकाल दी तो यहाँ पे तो cavity बनेगी अब भी यहाँ पे भी यह remaining portion है ना इसका center of mass यहीं पे आएगा ठीक है यहाँ पे जो cavity है ना उस cavity के कारण भी यह जो remaining portion है उसका center of mass यहीं पे आएगा जो की पहले था और अब देखो माल लो यह radius क्या है 4R मैंने यहाँ पे cavity बना दी और एक cavity यहाँ पे बना दी ठीक है एक cavity यह है और दूसरी cavity यह है और रेडियस की ही ठीक है cavity of radius r और यह cavity भी क्या है r radius की ही है दो cavity है यहाँ पे cavity of radius r cavity नमर एक cavity नमर दो देखो यह जो cavity है ना यह बिलकुल इसके सामने है इस दूसरी cavity के सामने और यह भी r radius की ही कैविटी है और यह भी r radius की ही कैविटी है तो यहाँ पे जो यह remaining portion है ना बलब present बात करूँ मैं जब यहाँ पे cavity है और यहाँ पे तो यह remaining portion बच गया इसका center of mass भी यहीं पे आएगा ठीक है due to symmetry city symmetry के कारण है क्योंकि यहाँ पे भी R radius की cavity यहाँ पे भी R radius की cavity और दोनों बिल्कुल आम ने सामने है तो center of mass के उपर कोई फरकर नहीं पड़ेगा center में ही आएगा तो अब देखो मालनों एक cavity यहाँ पे है दूसरी cavity यहाँ पे है तीसरी cavity यहाँ पे है तोथी cavity यहाँ पे है ठीक है यह identical cavities है और मालनों यह जो डिस्क थी ना इसकी radius क्या थी 4R तो यह जो डिस्क की radius है ना वो कितनी है 4R ही है cavity नमबर एक इस cavity की radius भी R इस cavity की radius भी R ठीक है इस cavity की radius भी R इस cavity की radius भी R इन चारो cavities की radius क्या सेम R, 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 R ठीक है तो इन चार cavity बन गी यहाँ पे ही है यह cavity इसके सामने है यह cavity इसके सामने है तो symmetricity के कारण है यह remaining portion है ना इसका center of mass भी यहीं पे आएगा ठीक है क्योंकि symmetry के कारण अब देखो cavity के उपर बेस्ट एक और numerical करते हैं center of mass ही find out करेंगे एक और अच्छा numerical करते हैं क्या given है second numerical में मान लो मेरे पास एक यह complete disk थी palette ठीक है कहीं पे कोई cavity नहीं थी अरजंगा uniformly mass distributed था ठीक है और इसकी radius कितनी थी 2R ठीक है अब मैंने क्या किया इस complete disk में से R radius की एक disk बाहर निकाल दी R radius की disk बाहर निकाल दी है ठीक है तो यहाँ पे cavity बनगी ना यहाँ पे तो खली जिंगा बनगी तो क्योल mass तो यहीं पे रहे या distributed क्योंकि यह portion तो मैंने बाहर निकाल लिया ठीक है तो माल लो यह x axis है और यह y axis है तो इसका center of mass find out करना कहां पे आएगा ठीक है कैसे find out करें तो देखो मैं यह जो present cavity है present cavity problem जो है इसको किसके equivalent बनाने जा रहा हूं माल लो एक complete disk है कितनी radius की 2R radius की ठीक है कहीं पे कोई कैविटी नहीं है फिलाल complete disk है मतलब complete disk और यह complete disk कितनी radius की 2R ठीक है तो इस complete disk का एक यह portion भी होगा बिल्कुल होगा इसका mass कितना है गा अभी कोई कैविटी नहीं है ऐसा समझो एक complete disk है 2R radius की कहीं पे कोई कैविटी नहीं है ठीक है तो इस complete disk का एक यह portion भी होगा R radius की disk बिल्कुल होगी इसका mass कितना है गा sigma into में pi r square बिल्कुल सही है यह जो complete disk है कहीं पे कोई कैविटी नहीं है उसका एक पार्ट यह भी तो है एक छोटी सी disk R radius की इसका mass कितना आएगा surface mass density sigma into में area of this smaller disk pi r square ठीक है तो अब मैं क्या गरता हूँ बाहर से एक r radius की ही disk लेकिन negative mass की minus sigma pi r square mass की और r radius की ही disk इसके उपर रख देता हूँ तो complete disk में जो यह disk शामिल थी छोटी सी R radius की उसका mass कितना था sigma pi r square और मैं बाहर से r radius की ही एक दूसरी disk लाता हूँ इसका mass क्या हर negative minus sigma pi r square और इसके उपर रख देता हूँ तो यह mass तो गाएग हो गया एक तरह से यहां पर cavity बनगी न क्यों यह remaining portion बच गया ठीक है तो यह जो मेरी problem है with cavity यह किस के equivalent है complete disk of radius to r प्लस यहां पर मैं बाहर से एक negative mass की disk रख देता हूँ minus sigma pi r square mass की एक disk रख देता हूँ और r radius की तो यहां का mass तो गया है वो जाओगा cavity बन जाएगी न अमें दिखाई बले ही ना दे रही हो तो यह होता है negative mass concept ठीक है तो अब देखो यह है ना cavity problem इसके equivalent होगी बिल्कुल इसलिए मैंने equivalent का sign लगा रख था है complete disk of radius to r प्लस बार से में r radius की और minus sigma pi r square मतलब negative mass की disk यहां पे रख देता हूँ तो यह इसी के equivalent बन जाएगी तो अब देखो जो यह complete disk है उसका mass m1 मतलब उसका center of mass disk के center में ही आएगा ना यहां पे बिल्कुल और complete disk का mass m1 वो कितना हो जाएगा surface mass density sigma into this complete disk का area वो क्या होगा पाई इंटू में 2 r का square मतलब है पाई 4 r square ठीक है और वो कहां पे center होगा at the center of the disk क्योंकि disk का center of disk का mass कहां पे centered होता है at the center of the disk मतलब है complete disk का center of mass at the center of the disk होता है अब देखो मैं बार से एक small r radius की छोटी disk लाया हूँ जिसका mass है minus sigma pi r square m2 वो कितना है minus sigma pi r square इसका mass कहां पे centered होगा इस छोटी disk के center पे ही m2 ठीक है और इनके बीच की separation कितनी आएगी r और ये मेरी x axis है ये y axis है तो अब देखो ये जो पूरा system है ना किसके equivalent बन गया दो point mass system के equivalent बन गया इनके बीच की separation कितनी है r ये x axis है और ये y axis ये origin और ये a point origin पे m1 mass है मतलब complete disk का ठीक है point mass और इस a point पे इस छोटी disk का negative mass है m2 ठीक है इससे के coordinates क्या हैंगे origin के coordinates तो 0-0 होंगे इस a point के coordinate क्या हो जाएंगे r,0 ठीक है तो ये जो मेरी present cavity problem थी वो किसके equivalent बन गी एक complete disk of radius to r plus बार से मैं एक छोटी disk लिया small r मतलब capital r radius की ही small disk लेकिन negative mass की minus sigma pi r square negative mass की और इसके उपर रख दी पे एक तरह से यहाँ पे mass खतम हो गया जो कि हमें दिखाए नहीं दे रहा क्योंकि complete disk में यहाँ पे mass सामिल था ना पोजिटिव sigma pi r square इस छोटी r radius की disk का mass complete disk में जो शामिल थी वो कितना था? sigma pi r square और माँ बार से r radius की disk लिया लेकिन minus sigma pi r square mass की और इसको उपर रख दी तो उतना ही positive mass उतना ही negative mass तो खतम हो गया एक तरह से यहाँ पे cavity बढ़ गी ठीक है? तो यह किसके एक्विलेंट हो जाएगा? complete disk of radius 2 r प्लस यहाँ पे एक छोटी disk of r radius of negative mass minus sigma pi r square complete disk का center of mass यहाँ पे आएगा at the center of the disk जहाँ पे सारा mass m1 concentrate करेगा origin पे और यह जो छोटी disk है हम बहुला छोटी disk है जो की r radius की उसका mass का है negative m2 is equal to negative minus sigma pi r square उसका mass भी कहाँ पे concentrate करेगा? at the center of that smaller disk मतलब ए पॉइंट पे ठीक है? मतलब अभी यह मेरा पूरा system दो पॉइंट मास system बढ़ गया तो यह जो मेरी जो present numerical था cavity problem में वाड़ा उसके center of mass का x coordinate क्या जाएगा? m1 जो की यह है इंटू में x10 plus m2 minus sigma pi r square ठीक है? इंटू में x2 जो की r है divided by m1 plus m2 m1 plus m2 देखो यह कितना आएगा? च्यार में से गया तीन तीन sigma pi r square आगया ठीक है? तो यह तो 0 गया यहां पे और sigma pi r square से sigma pi r square कैंसल और यह minus sign यहां पे है तो यह कितना आगया? minus r y3 ठीक है? और y cm देखो कितना आएगा? 0 आएगा और 0 आना भी चाहिए m1 y1 0 plus m2 y2 0 divided by m1 plus m2 numerator में ही 0 आगया तो y cm क्या जाएगा? 0 कोई जो cavity problem थी ना इसके center of mass के kudinates मुझे पता चल गए और वो क्या आए? minus r y3,0 ठीक है? तो center of mass कुछ यहाँ पे आएगा जिसके coordinates क्या होंगे? minus r y3,0 यहाँ से कितनी इस तरफ है? r y3 ठीक है? मतलब मान लोग कोई cavity नहीं होती यहाँ पे भी mass distributed होता और यह uniform disk होती complete तो center of mass यहाँ पे आता at the center of the disk लेकिन मैंने क्या किया? r radius की disk के बाहर निकाल ली तो यहाँ पे एक cavity बन की तो यह remaining portion है ना? remaining portion अब इसका center of mass है? थोड़ा हाँ, displace हो जाएगा इस तरफ आएगा r by 3 distance से displace हो जाएगा इस तरफ आएगा, ठीक है? अब देखो next numerical में क्या given है? numerical number third again cavity problem है यह और भी अच्छी cavity problem है मान लो मेरे पास एक complete disk थी अभी कोई cavity नहीं है, ठीक है? complete disk थी ठीक है? uniformly mass distributed था और मान लो यह x-axis और यह y-axis है इस complete disk की radius 2r अब मैंने क्या किया? यह जो portion है डिस्क का r radius का यह काट के बार निकाल दिया ठीक है? तो मतलब यहाँ पे cavity बनगी और यह r radius की यह छोटी सी disk मैंने काट के बार निकाली है जिसके कारण यहाँ पे cavity बनी वो portion मैंने यहाँ पे रख दिया इस तरफ ठीक है? वो काटावा portion मैंने यहाँ पे रख दिया तो अब बताओ center of mass के coordinates द्यान रहे जो मैंने यहाँ से r radius की disk बाहर निकाली है जिसके कारण यहाँ पे तो cavity बनीगी, collision बनीगी वो ही portion मैंने काटा हुआ यहाँ पे रख दिया इस तरफ ठीक है? तो अब देखो यह किस के equivalent बनेगा? माल लो एक complete disk है कितने radius की? 2R radius की अभी तब कहीं पे कोई cavity नहीं है कोई छेड़खानी नहीं की गई है इसके साथ ठीक है? और माल लो यह x axis है और यह y axis है ठीक है? तो जो मैंने यहाँ से portion काटा था था जिसके एक cavity बनेगी R radius की जो disk मैंने बाहर निकाली काट के जिसके काननी याँ पे cavity बनेगी और यह portion मैंने यहाँ पे रख दिया था जानरे तो क्येवल जो यह portion मैंने यहाँ से काटके निकाला है भी उस portion का मास बताओ कितना आएगा सर्फेस मास डेंसिटी सिग्मा इंटू में पाई आर स्केर इतना ही तो आएगा ठीक है जो पोर्शन मेंने कट किया था उसका मास सिग्मा इंटू में पाई आर स्केर आएगा अब यह देखो यह जो problem है पूरी यह किसके equivalent होगी complete disk of radius to r कहीं पे कोई छेड़ खानी नहीं की गई इसके साथ complete disk है ठीक है और मैं क्या करूँ बाहर से एक disk रख दूँ r radius की एक छोटी disk रख दूँ r radius की और जिसका mass क्या हो negative negative mass concept है द्यान रहे और कितना mass हो minus sigma pi r square negative mass की और r radius की एक disk मैं बाहर से लाऊं और यहाँ पे रख दूँ ठीक है तो यहाँ पे तो cavity बनगी ठीक है क्योंकि जो complete disk थी उसमें यहाँ पे mass था ना sigma pi r square complete disk में जो यह r radius की disk शामिल थी उसका mass sigma into pi r square था और मां बाहर से r radius की छोटी disk के उतने ही size की लेकिन minus sigma pi r square mass की मतलब negative mass की disk के यहाँ पे इसके उपर रख देता हूं तो उतना ही positive ना उतना ही negative mass तो 0 हो जाएगा तो यहाँ पे तो cavity बनगी ठीक है और मैं बाहर से एक और disk लाता हूं उतने ही size की r radius की ठीक है कितने mass की sigma pi r square mass की मतलब यह positive mass है यह बिल्कुल असली disk है ठीक है positive mass वो तो एक negative mass concept है लेकिन सही भी है concept है अब मैं क्या करता हूं positive mass मतलब असली disk sigma pi r square mass की r radius की यहाँ पे रख देता हूं ठीक है तो अब देखो क्या यह इसके equivalent नहीं होगी complete disk plus negative mass disk minus sigma pi r square mass disk of radius r plus यहाँ पे एक disk रखई बार से असली disk sigma pi r square mass की और r ही radius की तो यहाँ पे तो cavity बनेगी ठीक है तो यह पूरी is equivalent होगी ना एक बार खिर से revise कर रहा हूं बिल्कुल शुरुआत से यहाँ पे मेरी complete disk थी कहीं पे कोई छेड़ खाने नहीं थी मैंने यहाँ से r radius की एक disk निकाल ली होगी वो डिस्क निकाल के यहाँ पे रख दी तो यहाँ पे cavity बनेगी और वो डिस्क निकाल के यहाँ पे रख दी यह पूरा किसके equivalent होगा complete disk of radius to r ठीक है प्लस बाहर से मैं minus sigma pi r square negative mass की एक r radius की disk यहाँ पे रख देता हूँ तो यहाँ पे cavity बने जाएगी और फिर बाहर से एक positive mass मतलब असली disk sigma pi r square mass की r radius की यहाँ पे रख देता हूँ तो यह इसके equivalent बनेगी ना बिलकुल ठीक है तो अब देखो complete disk complete disk का mass m1 वो कितना आएगा sigma into pi into 2r square surface mass density into पूरी disk का area वो क्या हो जाएगा pi into 2r square pi into 4r square what is complete disk का mass काहँ पे concentrate करेगा at the center of the disk यहाँ पे m1 mass complete disk का center करेगा concentrate करेगा अब देखो जो negative mass disk है minus sigma pi r square negative mass disk है उसका mass m2 कितना है minus sigma pi r square यह कहाँ पे concentrate करेगा at the center of the disk बिल्कुल ठीक है और जो मैं positive mass मतलब sigma pi r square mass की r radius की disk मैं जो बाहर से लाया और यहाँ पे रख दी उसका mass m3 वो क्या होगा sigma into pi r square वो कहाँ पे concentrate करेगा at the center of the disk ठीक है तो अब देखो यह यहाँ पे three point mass system मन गया एक तरह से यह x axis यह y axis ठीक है यह origin o यह a point और यह b point origin पे किसका mass concentrated है complete disk का mass m1 ठीक है और यहाँ से r distance इस तरफ a point पे किसका mass concentrated है negative mass disk का और कितना mass concentrated है negative obviously और m2 m2 negative है ठीक है और origin से इस तरफ r distance किसका mass concentrated है इस disk का कितना mass है m3 जो मैंने बाहर से एक असली disk रखी थी जिसका mass m3 positive था sigma pi r square यहाँ पे रखी थी उसका mass center of the disk पे ही तो concentrate करेगा और यह distance क्या है r थीक है तो अब देखो origin के तो coordinates के आएंगे 0,0 इस a point के coordinates r,0 इस b point के coordinates minus r,0 अब यह जो मेरा ना complete problem three point mass system के equivalent बनेगी अब क्यों लेइस से three point mass system का center of mass निकाल लो वही मेरा final answer हो जाएगा तो x cm वो क्या हैगा m1 x1 मतलब m1 into में 0 plus m2 x2 m2 कितना है minus sigma pi r square x2 r plus m3 m3 कितना है sigma pi r square और x3 कितना है minus r ठीक है divided by m1 plus m2 plus m3 तो m2 plus m3 तो 0 हो गया तो m1 plus m2 plus m3 क्या हो जाएगा m1 मतलब 4 sigma pi r square ठीक है और अब देखो यह तो 0 हो गया और यह कितना है minus sigma pi r cube और यह भी कितना है minus sigma pi r cube तो numerator में क्या जाएगा minus 2 sigma pi r cube divided by 4 sigma pi r square तो अब देखो sigma pi r square से sigma pi r square कैंसल हो गया तो उपर केवल r बचा ठीक है और 2 दूनी 4 तो minus r by 2 यह क्या आगया इस present cavity problem के center of mass का x co-ordinate minus r by 2 y cm यह 0 आना ची और 0 आएगा m1 y1 0 plus m2 y2 0 plus m3 y3 0 divided by m1 plus m2 plus m3 तो numerator में ही 0 आगया तो यह 0 ही आएगा तो जो यह problem थी ना मतलब क्या था मेरे पास एक complete disk थी कहीं पे कोई छेड़ खाने नहीं थी उस disk के साथ है r radius की छोटी disk मैंने काट के बार निकाली और यहाँ पे रख दी यहाँ पे cavity बनेगे ठीक है और वो निकाली हुई r radius की छोटी disk के इस तरफ रख दी ध्यान रहे है तो इस system का center of mass के coordinates वो क्या आएगे minus r by 2 0 तो मतलब है यहाँ पे आएगा ठीक है center of mass यहाँ पे आएगा जिसके coordinates के आएगे minus r by 2 0 ठीक है क्योंकि यह r by 2 यह r by 2 r और यह r to r तो यहाँ पे इस console क्या हो गया center of mass के coordinates minus r by 2 0 ठीक है तो यह बहुत important cavity problems है negative mass concept को जुरूर समझो अच्छा concept है बिल्कुल सही है तो प्लीज चैनल को like, share और subscribe जुरूर करें ग्लीज ग्यैर यहाँ प्लीज आप गयाZA आपके लग जुरूर समझाई